इधर दिल्ली में मेरे बले सारे मित्र हैं उन्हों में एक मित्र हैं एड़ोकेट हैं और MP का चुनाबी लड़ चुके हैं साउथ दिल्ली से उन्होंने मुझे बाचीत में बताया कि वो एई उनके सारे मित्र हैं जब चुनाब की समय वो गए थे तो वहां उन्हें एक द्रस से ऐसा मिला कि एक ब्यापारी कि यहां सभी लोगों के फोटो लगे हुए थे जितने भी संद्पुरुस हैं महापुरुस हैं या जो गौड ह उसमें बुद्ध का फोटो नहीं था तो उन्हें जिग्या सा हुई क्योंकि वो बुद्ध की फिलोस्पी का धन करते हैं तो उन्होंने पूछा कि आपने सब का फोटो लगाया है मगर बुद्ध का फोटो नहीं लगाया जबकि बुद्ध को तो आप लोगों ने अफतार भृई गुजद किया हुआ है तो कम से कम आप अफ़तार गुजद करे हैं तो फिर अफ़तार गुजद का फोटो तो लगाते बाकी सबका तो लगाया तो थोड़ा सा वेक्ती जहपा और जहपने के बाहद उसने कहा कि हम बृद्द को तो मानते हैं और बुद्ध की सिक्षाओं को नहीं मानते उन्होंने पूछा क्यों उसका जवाब उसमें दिया नहीं जो ब्यापारी था उन्होंने मुझसे पूछा कि आप इस पे एक वीडियो बनाएए और बताएए कि ऐसा जवाब उसमें क्यों दिया हाला कि जवाब तो उनी को देना चाहिए जो ब्यापारी महोते हैं क्योंकि सवाल भी उनका है जवाब भी उनका है मगर मैं विश्टेशन कर सकता हूँ जवाब तो नहीं दे सकता क्योंकि मैं भी ब्यापारी वर्ग से रहा हूँ देखे व्यापार जो होता है उसमें हमें सबकी भागिदारी चाहिए हम ब्यापार में वन, जात, या गोत्र, या छोटा, या बड़ा, या उमुच, या नीच, या काला, या गोरा, या सफेद, पीला, नीला, बीमार, मरीज, यो सवस्थ, उमुची बिल्लिंग वाला है, छोटी बिल्लिंग वाला, ये नहीं देखते हैं बैपारी का जो धम होता है बैपारी का जो कर्तब होता है वो है कि जो वो सामान बेच रहा है उस सामान का उसे मूलने मिलना चाहिए और उसका सामान अत्याधिक पिकना चाहिए हर साल दर साल बढ़ना चाहिए उसका बैपार और देश में हैं तो बिदेशों के अंदर भी ये ब्यापारी का छेत्र है ये ब्यापारी का धम है तो कोई भी ब्यापार करने के नहीं है क्योंकि मानेता हो तो ब्यापारी की एक होगी बहुत ज़ता दो होगी क्योंकि सारी मानेताओं को मानेगा तो बैपार क्या करेगा बैपारी की पहली और आखरी मानेता होती है उसका माल भिखना चाहिए उसे मुनाफ़ा होना चाहिए इसमें उसको बोलते है लाला यानि लाला लेले नहीं बोलते लाला यानि ले ले बोलेंगे तो ले जाएगा बैपारी ज़ाडू भी अगर लगाता है तो दुकान के बहार नहीं लगाता है वो कुडा भी सकेर्टा है तो अंदर की तरफ सकेर्टा है कहीं कोई सिक्ता विक्ता कोई समान नहीं हो खटा करके चेक करके तब फैंटा है और वो कहता है रात को जब दुकान बंद करता है तो कहता है दुकान को बढ़ा दे कभी ये नहीं कहता कि दुकान को बंद कर दे वो हमेसा कहता है दुकान बढ़ा दी मैंने बढ़ादी का मतलब मैंने और ज़्यादा आगे कर दी है बढ़ादी का मतलब है वो और ज़्यादा बढ़ गई है एक्सपैंड हो गई है फैल गई है बढ़ गई है मतलब कभी नहीं वो कहेगा इन नियम है कि दुकान में बंद कर रहा है वो कभी अपनी दुकान बंद करने का सोच भी नहीं सकता, उसका धम् में उसका बेअपार है तो अधिक Grade खास तोर से जिन बेअपार के अंदर विस्वास का वातरौन होता है जैसे दिल्ली के अंदर प्रॉपर्टी डीलर है प्रॉप्रटी डिलर में चुकि विस्वास का मानला बहुत जादा है कि आप एक प्रॉप्रटी खैद रहे हैं पतानी उप्रॉप्रटी खराब है अच्छी है कोई फर्जी कागज ना हो कुछ ना हो जितने भी प्रॉप्रटी डिलर है वो लगबग सभी की तस्वीरे लगाते है ऐसे ही जिन दफ्तरों के अंदर जहां कुछ लेंदेन का मामला है जहां रिस्वत का मामला है या जहां कोई कमिशन का मामला है आप खास तोर से देखेंगे कि दफ्तरों में तो गौड का भगवान का कोई मतलब नहीं है, काम करो सरकार है, सरकार के लिए तो सारे गौड और सारे संत बरावर हैं, मगर लोग अपने अपने संतों का फुट लगाते हैं, और बहुत सारे दफ्तरों में तो जो उनकी मानता की मंदर भी हैं, या इस्थाल पाप करम कर रहे हैं जानते हैं तो पाप से बचने के लिए उन मानताओं का आसिरवाद चाहिए और जिन दफ्तरों में रिश्वत का या नंबर दो का या कोई ऐसा काम नहीं है जो हिरा फेरी का उनमें तो आदमी अपनी फोटू नहीं लगाता वो लगाएगा तो क्या लगा गरती है कि एक विज्ञान है बिसिकली एक ब्यापारी का इसलिए ब्यापारी कभी आपसे नहीं कहेगा कि मैं आपकी मानता नहीं मानता हूँ आपको क्या पता वो क्या मानता है क्या नहीं मानता है जैसे एक अलग मानता का ब्यापारी है वो अपनी मानता है मगर वो बात वो आपसे कभी नहीं लड़ेगा, वो आपसे जिरही भी नहीं करेगा, वो उसका मामदा नहीं है, बैपारी का बिनिसमेन का सिर्फ एक धम होता है, कि जो सामान वो दे रहा है उसमें उसको प्रॉफिट चाहिए, अगर घाटा है तो फिर वो अधम हो जाएगा उसके लिए, घाटे वारा काम नहीं करेगा, फिर तो लेले वारा काम हो जाएगा, तो वो चैरिटी भी नहीं करता, वो अपने बैपार में कहीं कोई ऐसा काम नहीं करता है, कि उसका बैपार में और नुपसान हो, जो बैपार में चैरिटी करता है, वो संत होता है, बैपारी नहीं होता, अगर कही भुकमरी हो जाए तो अनाज महंगा हो जाता है कहीं स्रोटेज हो जाए तो सामान महंगा हो जाता है कहीं ज़्यादा डिमांड हो जाए तो सामान को स्टोर कर लेते हैं ताकि महंगा बेके बैपारी मौकों की तलास में रहते हैं उनको देश से उनको दुनिया से उनको किसी मानता से उनको किसी गौड से उनको किसी से कोई मतलब नहीं है उनका सिर्फ एक ही धम है ब्यापार करना है ब्यापारी का धम है लाप कमाना यही उनको सिखाया जाता है यही उनको बताया जाता है यही उनके जहन में उनके धिमाग में उनके मन में बचपन से डाला जाता है क्योंकि मैं एक ब्यापारी परिवार से रहा हूँ इसलिए मैं जानता हूँ क्योंकि दुकान पे अगर आज बैठा है व्यक्ति और दुकान पे उसने आज तीन सो रुपे नौकरों की सेली में और उसने वो पचास रुपे के पर चीज बेज दी तो वो ये कभी नहीं कहेगा कि पचास रुपे का फाइदा हो गया वो ये कहेगा आज तो पचास रुपे का नुकसान हो गया क्योंकि प्रुफिट आना था सो रुपे का आया पचास रुपे का तो नुकसान हो गया यानि उनकी जो भासा है वो भी इस तरह की है कि वो हमेशा मतलब कम प्रॉफिट को लॉस बताते हैं और लॉस करके गिनते हैं ये भारत में ब्यापारी ऐसे नहीं हुआ करते थे क्योंकि सुदत्त के टाइम है भगवान बुद्ध के टाइम है जब सुदत्त था अनात्पिंडग था तो वो सबसे बड़ा ब्यापारी सावित्ती का था मिलिनेरे बताते हैं उसको अरबपती बताते हैं कहते हैं उसने जैतवन की जमीन खे दी वो सुने के सिक्के बिचा के जैतवन बिहार की जमीन खे दी इतना उसके पास मता और जब उसे ये पता चल गया कि ये पैसा तो व्यक्ति के पास कभी रहता ही नहीं है पैसा तो आना जाना है दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसकी पीडियां दर पीडियां स्रेट रही हूँ ऐसी कोई पीडिय नहीं है ऐसी कोई डाइनेस्टी नहीं है ऐसा कोई करम नहीं है पूरी दुनिया में जब कोई ये कहता हो कि उसके खांदान के खांदान के हजार खांदान से इतना ही करोड़पती है ये कवरपती और लखपती ना बहुत तेजी से बदलते रहते हैं क्योंकि एक दुकान चलती है को समय बाद वो सामान की प्रानी हो जाती है एक नई टेकनोलोजी आती है फिर उस पर ब्यापार चलता है फिर कुछ हो रहा जाता है ये अदलता बदलता रहता है कभी किसी में घाटा कभी किसी में फाइदा होता रहता है ये चलता रहता है इसलिए अगर वो ब्यापारी माननता को नहीं मानता है और वो ये कहता है कि मैं सिक्षाओं को नहीं मानता माननता को मैं उनको मानता हूँ उनके फोटो को तस्वीर को मानता हूँ वो बलकुल सच कह रहा है, मानना का सा उसका कोई देना देना नहीं है, धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर, अपने यूटूब पर, अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर, टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या सबी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बना कर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खुब लाब डाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामू संगं सरेणं गच्छामू धूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छामू धूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छामू धूतियं पी धम्मं मर्सर्मं गच्छामू धूतियं पी दम्मं सर्मं गच्छामू दूधियं पी संडbury सिरु बच्छानु दूधियं पी संड़ं सरंळं गच्छानी ततियं पी जुद्धों सिरु बच्छानु ततियम् पी गुतं सर्मं गच्छामी ततियम् पी धम्मं सर्मं गच्छामी